हेलो दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर ओपी गर्ग है और आज हम बात करने वाले हैं स्ट्रोक या पैरालिसिस या लकवा मार जाना जिसको कहते हैं आम बोलचाल की भाषा में, उसके बारे में। ये स्ट्रोक क्या होता है, कैसे होता है, इसको क्या हम घर पे किसी तरीके से डायग्नोस कर सकते हैं कि हमको स्ट्रोक हुआ है या नहीं, और इसके लिए इलाज के क्या-क्या तरीके हमारे पास ऑप्शन मौजूद हैं। स्ट्रोक होने के बाद या इलाज होने के बाद हमको घर पे क्या-क्या प्रिकॉशंस रखने होते हैं, ये सब चीज़ें आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले तो जैसे मैंने बताया कि स्ट्रोक, ये पैरालिसिस या लकवा मारना, ये सब एक ही टर्म है। मेडिकल लैंग्वेज में इसको स्ट्रोक कहा जाता है, आम बोलचाल की भाषा में लकवा मारना या पैरालिसिस हो जाना बोला जाता है। नॉर्मली मोटा मोटी अगर देखा जाए तो स्ट्रोक दो तरीके से होता है। दो, दो मेन टाइप ऑफ स्ट्रोक होता है। एक होता है इस्चेमिक स्ट्रोक या इन्फार्क्शन, दूसरा होता है हेमरेजिक स्ट्रोक। तो अगर मैं जनरल पब्लिक के समझाने के लिए अगर बताऊं तो इन्फार्क्शन या जो इस्चेमिक जो स्ट्रोक होता है, इसका मतलब है कि आपके ब्रेन के एक पर्टिकुलर एरिया में या पूरे ब्रेन में ब्लड सप्लाई बंद हो गई है, बंद हो गई है या काफ़ी ज़्यादा कम हो गई है, जिसकी वजह से वो ब्रेन का हिस्सा मरने लगा है या मरना स्टार्ट हो गया है या मरना मर चुका है, ये अगर आप कहें एक तरीके से। जो दूसरे टाइप का स्ट्रोक जो मैंने बताया वो होता है हेमरेजिक स्ट्रोक, यानी कि आपकी दिमाग की कोई ब्लड वेसल फट गई है जिसकी वजह से आपके दिमाग के अंदर क्लॉट जमा हो गया है, ब्लड जमा हो गया है, जिसकी वजह से आपका दिमाग का हिस्सा काम नहीं कर रहा है या मर गया या मरने जैसा हो गया है। तो ये दो मेन प्रकार हैं। इसके अलावा हालांकि और भी काफ़ी टाइप्स होती है, जैसे कि आपने देखा होगा कि जब बच्चों को पोलिया हो, पोलियो हो जाता है तो भी उनका पाँव में पैरालिसिस हो जाता है। But this is this we will not consider as stroke, क्योंकि ये एक इन्फेक्शन की वजह से होता है। आपने देखा होगा कि पोलियोमाइलाइटिस के लिए जो पोलियो ड्रॉप्स, जो वैक्सीन वगैरह जो दिया जाता है, तो वो एक डिफरेंट चीज़ है। इसके अलावा ट्रांजिएंट इस्चेमिक स्ट्रोक एक होता है जिसके अंदर कि पेशेंट को थोड़ी देर के लिए ब्लड सप्लाई कम हो जाती है। सपोज़ आपकी बॉडी में कहीं पे भी कोई ब्लड क्लॉट है, वो घूमता घूमता मतलब ब्लड के साथ बहता बहता आपके कैरोटिड्स के अंदर चला गया है और इसकी वजह से वो ब्लड सप्लाई कम हो गई है और थोड़ी देर के बाद वो अपने आप ही डिसलॉज हो जाता है, तो पेशेंट ठीक हो जाता है। तो that is a transient ischemic stroke. But जो हम आज जो बात करने वाले हैं वो मेनली हम बात करने वाले हैं जो दो मेन टाइप जो मैंने आपकी स्ट्रोक की बताया कि इस्चेमिक स्ट्रोक और haemorrhagic stroke. Normally 70 to 80 percent patients के अंदर जो स्ट्रोक होता है वो इस्चेमिक स्ट्रोक होता है, यानी इन्फार्क्शन होता है, यानी उनके दिमाग के एक पर्टिकुलर एरिया में ब्लड सप्लाई कम हो जाती है या बंद हो जाती है।
जो रिमेनिंग ट्वेंटी थर्टी परसेंट जो केसेस होते हैं उनके अंदर हेमरेजिक स्ट्रोक होता है और एक दो परसेंट लोगों के अंदर कुछ अलग कॉज होते हैं जिसको सब एरेक्नॉइड हेमरेज भी बोलते हैं या एवी मालफॉर्मेशन और काफ़ी डिफरेंट टाइप के जो स्ट्रोक होते हैं, तो वो सब हो सकता है। नाउ सबसे पहले कि क्या स्ट्रोक को रोका जा सकता है, हम इसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में जैसा हार्ट अटैक के बारे में जो बताया था, सेम रिस्क फैक्टर स्ट्रोक के भी हैं। नॉर्मली स्ट्रोक थोड़ा सा ओल्डर एज के लोगों में ज़्यादा होता है, यानी सिक्सटी प्लस या सेवेंटी प्लस लोगों में। Heart attack normally middle age के लोगों में ज़्यादा देखा जाता है, फोर्टी प्लस, और आजकल तो थर्टी प्लस में भी देखा जा रहा है। जो जो रिस्क फैक्टर हार्ट अटैक के हैं, जैसे स्मोकिंग हुआ, स्ट्रेसफुल लाइफ स्टाइल हुई ही, बीपी ज़्यादा होना, डायबिटीज़ होना, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होना, सीडेंट्री लाइफ स्टाइल होना, वही सारी जो सारे रिस्क फैक्टर स्ट्रोक के लिए भी लागू होते हैं। इसको क्या हम किसी तरीके से रोक सकते हैं? तो सेम जो उसके लिए जो जैसे मैंने बताया कि आप एक हेल्दी लाइफ स्टाइल अडॉप्ट करें, डेली रेगुलर एक्सरसाइज करें, आपका बीपी वगैरह आप चेक कराएं, अगर बढ़ा हुआ है तो उसको कंट्रोल में रखें, शुगर वगैरह अगर आपकी बढ़ी हुई है तो कंट्रोल में रखें, या कोलेस्ट्रॉल अगर आपका बढ़ा हुआ है तो उसको कंट्रोल में रखें, यही सब हम कर सकते हैं। नाउ अगर किसी को स्ट्रोक हो गया है या पैरालिसिस हो गया है तो क्या हम उसको घर पे ही पता कर सकते हैं कि उस व्यक्ति को स्ट्रोक हुआ है या नहीं हुआ, या उसको क्या करना चाहिए उस पर्टिकुलर टाइम पे? तो this is what actually I want to convey to you people. ये बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप उसको डायग्नोस कैसे करेंगे। तो इसके लिए बहुत ही एक सिंपल तरीके से एक नेमोनिक्स इसके लिए बनाया गया है, that is called FAST, F A S T. तो फास्ट के अकॉर्डिंगली अगर आप पेशेंट को देखते हैं तो शायद आप 90% चांस है कि स्ट्रोक को आप पहचान पाएँ। तो फास्ट के अंदर क्या होता है, एफ यानी फेस आपको सबसे पहले देखना है। सपोज कोई पेशेंट जो कि नॉर्मल चल फिर रहा था, बात कर रहा था, खाना पा रहा था, सडनली उसका मुंह टेढ़ा हो गया है, टेढ़ा यानी ऐसे या ऐसे हो गया है, या जब आप उसको दांत दिखाने के लिए बोलते हैं तो उसका मुंह एक साइड में मुड़ जाता है, जैसे ऐसे आप दिखा, दांत दिखा दें तो नॉर्मल दिख रहा है, बट उसमें जिसमें स्ट्रोक होगा उसमें मुंह एक साइड में डेविएट हो जाएगा, क्योंकि जिस साइड में पैरालिसिस होगा पेशेंट उस साइड में मुंह की मसल्स उसको खींच नहीं पाएंगी, तो उसके अपोजिट साइड में मुंह टेढ़ा हो जाएगा। ऐसे ही जब आप उसको आँख देखना है, उसको बोलेंगे कि आप ज़ोर से आँख बंद कीजिए, सपोज ऐसे मैं कस के आँख बंद करने के लिए बोलूँ तो पेशेंट आँख बंद नहीं कर पाएगा। जिस साइड में स्ट्रोक होगा, सपोज राइट साइड का है तो राइट साइड की आँख उसकी थोड़ी खुली रह जाएगी, लेफ्ट की है तो लेफ्ट साइड की। ऐसे ही अगर आप उसको ये ऐसे करके मतलब कहें कि फॉरहेड पे सलवट डालने के लिए अगर आप बोलेंगे तो जिस साइड का पैरालिसिस है उस साइड में उसका वो सलवट नहीं आ पाएगी। यानी जैसे अगर सपोज इधर है तो इधर नहीं आएगी, इधर है तो इधर नहीं आएगी। तो ये फर्स्ट चीज़। देन फास्ट का सेकंड वर्ड है ए, ए यानी आर्म। जिस साइड का आपका पैरालिसिस हुआ है उस साइड की आर्म्स में उसकी वीकनेस आ जाएगी। सपोज आप बोलेंगे इस हाथ को उठाइए तो वो इस हाथ को उठा रहा है, लेकिन अगर इस हाथ में वीकनेस है तो वो शायद उठा नहीं पाएगा, या उठाएगा तो इतना ईजिली नहीं उठा पाएगा, थोड़ा धीरे धीरे करके कोशिश करके ऐसे कोशिश करेगा तो वीकनेस उसके हाथ में रहेगी। Then you should suspect about stroke. Then third चीज़ है एस, एस यानी स्पीच, कि क्या पेशेंट नॉर्मल बात कर पा रहा है। जैसे कि मैं आपसे नॉर्मल बात कर रहा हूँ, आप जैसे नॉर्मल बात करते हैं, उनकी स्पीच में स्लरिंग हो जाएगी। यानी जैसे आप सपोज उनका नाम है राजीव या राहुल या कुछ भी, आप उनको बोलेंगे नाम बताइए तो बोलेगा ऐसे करके बोलने की कोशिश करेगा। Then you should also suspect about the stroke कि पेशेंट के दिमाग में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हुई है। फोर्थ चीज़ है टी। तो T is actually not for diagnosis but for intervention. T यानी टाइम, उसको कितनी देर से ये प्रॉब्लम है। अब यहाँ पे टाइम बहुत एक इम्पोर्टेंट फैक्टर हो जाता है, क्योंकि time is brain, just like time is heart, जैसा कि मैंने लास्ट हार्ट अटैक वाले वीडियो में आपको बताया था। जितना जल्दी आप उनको डायग्नोज करेंगे, जितना जल्दी उनका सीटी स्कैन होगा, जितना जल्दी आप पेशेंट को डॉक्टर के पास लेके जा पाएंगे, उतने ही ज़्यादा उनके ठीक होने के या उनके बचने के चांसेज हैं। तो सबसे पहले जो सवाल पूछा जाता है कि क्या हमको घर पे ही कुछ प्रिकॉशनरी कोई मेडिसिन उनको दे देनी चाहिए या घर पे ही कुड we do something जिससे कि उनका लाइफ रिस्क या कुछ मॉर्बिडिटी की रिस्क कम की जा सके। आई पर्सनली प्रीफर नो। आपको कोई भी चीज़ देने में या कुछ भी करने में टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर सपोज़ उनको पाँच बजे स्ट्रोक हुआ है सुबह मॉर्निंग में, तो कोशिश कीजिए पाँच बज के पाँच मिनट पे ही आप डॉक्टर के पास पहुंच जाएं या पाँच बज के पंद्रह मिनट पे आप डॉक्टर के पास पहुंच जाएं। क्योंकि जिस तरीके से मैंने आपको हार्ट अटैक के वाले वीडियो में बताया था कि वहाँ पे one twenty minutes is the golden period, तो यहाँ पे वो गोल्डन पीरियड है थ्री आवर्स और विद कुछ प्रिकॉशंस फोर पॉइंट फाइव आवर्स, यानी साढ़े चार घंटे के बाद अगर आप पहुँचते हैं तो फिर समझिए कि काफ़ी ज़्यादा देर हो चुकी है। This is more important when stroke is ischemic. अगर किसी पेशेंट में इस्चीमिया की वजह से, ब्लड सप्लाई रुकने की वजह से uh, अगर स्ट्रोक उनको हुआ है, तो एक मेडिसिन होती है जिसको हम बोलते हैं थ्रोम्बोलाइज करना या रिकॉम्बिनेंट टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर, जिसकी वजह से हम उस क्लॉट को गला सकते हैं। और वो जितनी जल्दी आप डॉक्टर के पास पहुंचेंगे, जितनी जल्दी उसको वो मेडिसिन मिलेगी, उतना ही जल्दी उसकी पेशेंट के रिकवरी होने के चांसेज या उस मेडिसिन के बेटर होने के, मेडिसिन के you see better effective होने के चांसेज आपके बढ़ते हैं। ना साढ़े चार घंटे का मतलब ये नहीं है कि आप साढ़े चार घंटे का मतलब कि चार घंटे में पहुँचे या साढ़े तीन घंटे में पहुँचे। कोशिश आपको ये करनी कि आप पंद्रह मिनट में या आधी घंटे में ही पहुँच जाएँ।
तो इसीलिए मैं I don't want you to waste in anything you see घर पे कि ये खिला दो वो खिला दो या कुछ भी पानी पिला दो, ऐसा कुछ नहीं करना। ज़्यादा पानी के लिए तो मैं मोस्ट ऑफ द टाइम मना ही करता हूँ। अगर कोई पेशेंट अनकॉन्शियस है तो उस पेशेंट को बिल्कुल पानी नहीं पिलाना है या कुछ भी खिलाना है मुँह से, क्योंकि वो पानी या जो भी आप खिलाएंगे उसके काफ़ी चांसेज हैं कि वो आपके लंग्स में जा सकता है, वो पेशेंट के लंग्स में जा सकता है एंड देन पेशेंट उसी पानी से या उसी जो भी आपने खिचड़ी या कुछ भी जो भी खिलाया उसी के अंदर डूब के मर सकता है। तो किसी भी बेहोश व्यक्ति को कभी भी पानी नहीं पिलाना है, कभी भी कुछ नहीं खिलाना है मुँह से। जैसा कि आपने देखा होगा कभी कोई सोता हुआ पेशेंट कभी खाना नहीं खा सकता, क्यों? क्योंकि वो स्वालो नहीं कर सकता। जब भी पेशेंट सोता है या जब भी पेशेंट बेहोश होता है तो स्वालो नहीं कर सकता, तो इसलिए आपको कुछ नहीं देना। आप कोशिश कीजिए जितना जल्दी से जल्दी हो सके डॉक्टर के पास पहुँचे, डॉक्टर सीटी स्कैन या जो भी उनका करेंगे उसके बाद दे विल डिसाइड कि अगर इस्चेमिक स्ट्रोक है तो उनको क्या थ्रोम्बोलाइज करना है या खून पतला करने वाली दवाई देनी है, या <clears throat> अगर हेमरेजिक स्ट्रोक है तो उसके हिसाब से वो दूसरा ट्रीटमेंट करेंगे। तो ये बात तो थी इस्चेमिक स्ट्रोक के बारे में कि जब आदमी का खून ब्रेन में पहुंचना बंद हो जाता है या कम हो जाता है तो हमें क्या करना है। नाउ अगर पेशेंट को हेमरेजिक स्ट्रोक अगर हुआ है तो हम क्या कर सकते हैं या तो हमारे पास क्या-क्या ऑप्शन होते हैं। तो देखिए हेमरेजिक स्ट्रोक के अंदर सबसे पहले हमको ये देखना होगा कि वो हेमरेज का अमाउंट कितना बड़ा है। अगर वो बहुत कम है जिसकी वजह से उसके सेंसोरियम को, उसके दिमाग के ऊपर कोई प्रेशर नहीं पड़ता, तो कई बार हमको सर्जरी की ज़रूरत नहीं भी पड़ती है। कई बार हम केवल मेडिसिन से ही पेशेंट को ट्रीट कर सकते हैं। But most of the time haemorrhagic stroke के अंदर हमको सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जब हेमरेज होता है तो यू सी हमारा जो दिमाग है वो स्कल के अंदर एक बंद केविटी के अंदर है। Skull is very rigid bone if you can touch and feel. तो अगर दिमाग के अंदर मतलब इस स्कल बोन में इतनी ही जगह है कि इसके अंदर केवल ब्रेन आ सके या सी एस एफ आ सके या ब्रेन के अंदर जो बहने वाला ब्लड है वो उसके अंदर अकोमोडेट कर सके। उसके अलावा अगर कोई भी ब्लड आता है तो दिमाग के पास इतनी जगह नहीं होती कि वो फैल सके। मतलब कि सपोज़ कोई, कोई स्पॉन्ज है तो वो स्पॉन्ज को अगर आप पानी में भिगो के रखेंगे तो फैलेगा, तो फैलने वाली जगह दिमाग के पास नहीं होती क्योंकि वो स्कल बोन के अंदर बिल्कुल पैक्ड होता है। तो जब ब्लीड होता है तो वो ब्लीड को फैलने की जगह नहीं मिलती, उसकी वजह से दिमाग पे प्रेशर पड़ता है और उस प्रेशर को तुरंत रिलीव नहीं किया जाए तो थोड़ी देर के बाद दिमाग का वो वाला हिस्सा मरना स्टार्ट हो जाता है और उसके बाद patient himself can die also. तो उस पर्टिकुलर कंडीशन के अंदर हमको ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है और ऑपरेशन अगेन जितना जल्दी किया जाए उतना अच्छा है, है ना। अगर तो डॉक्टर खुद ये समझते हैं, खुद ये मानते हैं कि नहीं अभी हमको ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है, हमको थोड़ा वेट करना चाहिए, that is a different option, that that decision they have taken consciously कि हो सकता है पेशेंट को ऑपरेशन की ज़रूरत ही ना पड़े इसलिए हम लेट कर दें। बट हमको अपनी तरफ से डिले नहीं करना है। ये डिसीजन डॉक्टर्स का ही होगा कि उनको तुरंत ऑपरेशन करना है या एक दो दिन रख के उनको मेडिसिन दे के देख के और फिर वो बेटर हो रहे हैं या ख़राब हो रहे हैं, उस हिसाब से उनको ऑपरेशन करना है। बट आप लोग जो कर सकते हैं वो केवल ये कर सकते हैं कि आप तुरंत पेशेंट को लेके डॉक्टर के पास पहुँचें। कोशिश ये करें जिसमें भी ब्रेन में आप स्ट्रोक, जिस भी पेशेंट में आप स्ट्रोक की पॉसिबिलिटी सोच रहे हैं, जैसा कि मैंने जो आपको फास्ट नेमोनिक फास्ट नेमोनिक बताया, तो उसके अंदर कोशिश ये करें कि अगर आपको लग रहा है स्ट्रोक हुआ है तो आप उनको ऐसे सेंटर पे लेके जाए जहाँ पे सीटी स्कैन है। अगर साथ में एमआरआई भी अगर है तो बहुत ही अच्छा, लेकिन मिनिमम सीटी स्कैन या उस हॉस्पिटल में अगर न्यूरो सर्जन अवेलेबल हो तो कोशिश करें कि डायरेक्ट आप उसी हॉस्पिटल में पहुँचें जिस हॉस्पिटल में सीटी स्कैन या न्यूरो सर्जन है, ताकि आपका एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल या दूसरे हॉस्पिटल से तीसरे हॉस्पिटल में जाने में आपका टाइम वेस्ट ना हो। नाउ जब भी सपोज़ आपका स्ट्रोक का डायग्नोसिस हो गया, उसका ट्रीटमेंट हो गया, now स्ट्रोक के ट्रीटमेंट में भी थोड़ा सा एक मैं आपको बताऊँ कि ये एक बहुत ही पेशेंस वाला काम है। ख़ासतौर से अगर हेमरेजिक स्ट्रोक हुआ है, पेशेंट की ब्रेन सर्जरी हुई है, तो कई बार पेशेंट एक एक महीने तक भी icu में रहते हैं, उसके बाद छः महीने तक घर में होम केयर करनी पड़ती है। Means it is very laborious work. और उसके बावजूद भी कई बार पेशेंट बिल्कुल सेम टू सेम कंडीशन में नहीं आ पाता जो कि वो स्ट्रोक होने से पहले था, क्योंकि दिमाग को रिकवरी करने में बहुत टाइम लगता है और कई बार वो रिकवरी नहीं भी कर पाता। तो आपको थोड़ा सा मेंटली ये एक लॉन्ग फाइट के लिए रेडी हो जाना होगा। अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल में अगर इलाज करा रहे हैं तो इसके अंदर खर्चा भी काफ़ी आता है, क्योंकि icu का एक एक दिन का खर्चा ही बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये आ जाता है। अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में है तो शायद फाइनेंशियली ये आपको ना बर्डन महसूस हो, बट अगेन एक मेंटल ट्रॉमा या मेंटल टॉर्चर तो एक फैमिली मेम्बर्स के लिए उसमें भी होता है। तो आपको इस चीज़ के लिए प्रिपेयर हो जाना होगा। And then hope for the best. Then after operation या आफ्टर थ्रोम्बोलाइजेशन, जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप सही टाइम पे बिल्कुल मिनिमम टाइम में लेके पहुँचे तो काफ़ी चांस है कि जल्दी से जल्दी आपकी रिकवरी हो जाएगी। लेकिन अगर आपने लेट किया है तो उतने ही चांसेस कम होते जाते हैं। Then इसके बाद डिपेंड करता है कि अगर सपोज़ पेशेंट का ऑपरेशन हुआ है तो फिर उनको कई बार होम नर्सिंग केयर की भी ज़रूरत पड़ती है। मतलब आपको, आप तो सपोज़ एक महीना या पंद्रह दिन तो हॉस्पिटल में रख सकते हैं, उसके बाद क्या करते हैं डॉक्टर नाक में नली डाल के, पेशाब की नली डाल के घर पे भिजवा देते हैं कि आप इस नाक की नली से इनको खाना खिलाइए, पेशाब की नली से जो यूरिन आ रहा है उसको फेंक दीजिए, पोटी कराइए, उनको हर दो दो घंटे में करवट दिलवाइए जिससे कि उनको बेड सोर ना हो, उनको क्रेप बैंडेज बांधने के लिए बोला जाता है जिससे उनके दोबारा कोई ब्लड क्लॉट इकट्ठा ना हो। तो ये सारी चीज़ें आपको होम केयर में भी मीन्स करनी होंगी।
इसके अलावा जो जो मेडिसिन डॉक्टर्स जो आपको प्रिस्क्राइब करते हैं वो सब आपको पोस्ट ऑपरेटिव कंटिन्यू करनी ही है डेफिनेटली। और दैट्स इट. इसके, इससे ज़्यादा तो और कुछ मुझे नहीं लगता बताने लायक है। अगर आपको फिर भी लगता है कि इसमें कुछ चीज़ छूट गई है या कुछ और आप जानना चाहते हैं तो आप मुझसे इसी नंबर पे या इसी चैनल पे संपर्क कर सकते हैं। Thank you.